हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेटेड भारत में। जैसे कि आप सभी को पता है, हम Mughal empire पूरा कंप्लीट कर रहे हैं। तो आज के इस video में हम चार बादशाहों को देखने वाले हैं, उनसे रिलेटेड जितने भी important MCQs बने हैं आज के video में हम देखेंगे और सिर्फ वही MCQs देखेंगे जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये चारों कौन से बादशाह हैं? तो पहला है अहमद शाह, shah Aalam -II, अकबर-II और बहादुर शाह ज़फ़र। इन चारों के बारे में आज हम MCQs देखने वाले हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ video को एंड तक ज़रूर देखिएगा। video पसंद आएगा तो like ज़रूर कर दीजिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि आगे भी आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मिल सके। दोस्तों, अगर आपको इस video का PDF चाहिए है तो वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे अहमद शाह, मुगल सम्राट अहमद शाह से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन है, अहमद शाह मुगल राज सिंहासन पर कब बैठा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, 1748 में, 1748 में अहमद शाह मुगल राज सिंहासन पर बैठा था। नेक्स्ट, अहमद शाह ने 1748 में अवध के सूबेदार सफदरगंज को किस पद पर नियुक्त किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, साम्राज्य का वजीर के रूप में सफदरगंज को नियुक्त किया था। देखिए, सफदरगंज के बारे में एक क्वेश्चन ऐसा भी बनता है कि सफदरगंज किस मुगल सम्राट से संबंधित है? तो उसका सही आंसर क्या हो जाता है? अहमद शाह, जिसे 1748 में वजीर के तौर पर शामिल किया था या नियुक्त किया था अहमद शाह ने मुगल साम्राज्य में। नेक्स्ट, किसके शासन में हिजड़ों तथा महिलाओं के लिए एक वर्ग का प्रभुत्व था? तो सही आंसर हो जाएगा ए, अहमद शाह। नेक्स्ट, अहमद शाह ने किन्नरों के सरदार जावेद खां को कौन सी उपाधि प्रदान की थी? सही आंसर हो जाएगा बी, नवाब बहादुर। ठीक है, ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि जो किन्नरों का सरदार था जावेद खां, उसे कौन सी उपाधि से नवाजा था अहमद खान ने? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? नवाब बहादुर। नेक्स्ट, किस मुगल शासक के शासनकाल में सेना को वेतन देने के लिए शाही सामान तक बेचना पड़ा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, अहमद शाह के टाइम पर ऐसा हुआ था जब इनका शासनकाल था, तब सेना को वेतन देने के लिए शाही सामान तक बेचना पड़ गया था। नेक्स्ट, राजमाता उधमबाई के नाम से प्रसिद्ध महिला को अहमद शाह ने कौन सी उपाधि प्रदान की थी? तो इसका सही आंसर है बी, बिलाए आलम की उपाधि से नवाजा था राजमाता उधमबाई को अहमद शाह ने। नेक्स्ट, दो जून सत्रह सौ चौवन को डैश ने मराठों के सहयोग से अहमद शाह को अपदस्थ कर जहांदार शाह के पुत्र अजीजुद्दीन को आलमगीर द्वितीय की उपाधि के साथ मुगल बादशाह बनाया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, वजीर इमाद ने मराठों के सहयोग से अहमद शाह को अपदस्थ किया था और जहांदार शाह के पुत्र अजीजुद्दीन को आलमगीर द्वितीय के नाम से मुगल बादशाह बनाया था। ठीक है, तो कई बार ये भी पूछा जाता है कि अहमद शाह के बाद कौन मुगल बादशाह बना था, तो सही आंसर को क्या हो जाएगा? आलमगीर द्वितीय। नेक्स्ट, अब नेक्स्ट देखेंगे हम मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के बारे में। किस मुगल शासक का वास्तविक नाम अली गौहर था? देखिए क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सही आंसर हो जाएगा ए, शाह आलम द्वितीय का वास्तविक नाम अली गौहर था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस एक शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी? तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? सही आंसर है सी, शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी। नेक्स्ट, सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी प्रदान की। तो सही आंसर हो जाएगा बी, 12 अगस्त 1765 में। ठीक है, याद रखना है क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी को शहंशाह आलम द्वारा बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा में दीवानी अधिकार दिए गए? तो सही आंसर हो जाएगा बी, लॉर्ड क्लाइव के। ठीक है, लॉर्ड क्लाइव का जब कार्यकाल चल रहा था तभी ईस्ट इंडिया कंपनी को शाह आलम द्वारा बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा में दीवानी अधिकार दिया गया था। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी का अनुदान 1765 में किसके साथ हुई संधि से प्राप्त हुआ? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, शाह आलम द्वितीय के साथ ये संधि हुई थी 1765 में और उसी के द्वारा बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी प्रदान की गई थी किसे? ईस्ट इंडिया कंपनी को। नेक्स्ट, अंग्रेजों का पेंशनर बनने वाला प्रथम मुगल बादशाह था। तो सही आंसर हो जाएगा बी। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हुआ है कि अंग्रेजों का पहला पेंशनर कौन था, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? शाह आलम द्वितीय। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा मुगल बादशाह पहले तो अंग्रेजों का कैदी रहा और बाद में जीवन पर्यंत मराठों का पेंशन भोगी रहा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, शाह आलम द्वितीय, जो पहले अंग्रेज अंग्रेजों का कैदी था और बाद में मराठों का पेंशन भोगी बन गया था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह को वजीर गाजीउद्दीन ने दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया? तो इसका सही आंसर है बी, शाह आलम द्वितीय को वजीर गाजीउद्दीन ने दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया था। नेक्स्ट, बक्सर के युद्ध में जो 1764 में हुआ के समय दिल्ली का शासक कौन था? देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार रिपीट हुआ है, कई जगह पूछा गया है कि बक्सर का युद्ध जो 1764 में हुआ था इसमें दिल्ली का शासक कौन था? तो सही आंसर हो जाएगा डी, शाह आलम द्वितीय। नेक्स्ट, सन 1764 में अंग्रेजों के विरुद्ध लड़े गए बक्सर के युद्ध में पराजित होने के बाद शाह आलम द्वितीय को अंग्रेजों से कौन सी संधि करनी पड़ी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, इलाहाबाद की संधि करनी पड़ी थी शाह आलम द्वितीय को बक्सर के युद्ध में पराजित होने के बाद। नेक्स्ट, इलाहाबाद की संधि किन्होंने निष्पादित की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, रॉबर्ट क्लाइव, शुजाउद्दौला और शाह आलम। ठीक है, तो इलाहाबाद की संधि किन के बीच हुई थी? तो ये याद रखना है क्योंकि कई बार पूछा गया है इलाहाबाद की संधि के बारे में, बक्सर के युद्ध के बारे में। ये सारे क्वेश्चन वो हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको सारे क्वेश्चंस देखने हैं। नेक्स्ट, कौन सा मुगल बादशाह विषम परिस्थितियों के कारण 12 वर्ष दिल्ली से दूर निर्वासित के रूप में जीवन बिताया और फिर मराठों की सहायता से दिल्ली की राजगद्दी पर पुनः स्थापित हुआ? तो सही आंसर हो जाएगा ए, शाह आलम द्वितीय। ठीक है, आपको ये याद रखना है क्योंकि ये ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। वर्ष 1771 में दिल्ली की गद्दी पर शाह आलम द्वितीय को पुनर्स्थापित करने वाला मराठा सरदार था। तो सही आंसर हो जाएगा ए, महादजी सिंधिया। वो मराठा सरदार थे जिन्होंने 1771 में दिल्ली की गद्दी पर शाह आलम द्वितीय को पुनर्स्थापित किया था। नेक्स्ट, अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर कुल सात बार आक्रमण किए, जिनमें सर्वाधिक तीन बार आक्रमण किस मुगल शासक के समय में हुए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, शाह आलम द्वितीय के टाइम पर हुए थे। नेक्स्ट, रुहेला सरदार गुलाम कादिर द्वारा शाह आलम द्वितीय की हत्या कब की गई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, 1806 में रुहेला सरदार गुलाम कादिर द्वारा शाह आलम द्वितीय की हत्या कर दी गई थी। नेक्स्ट, अब देखिए, अब हम देखेंगे मुगल सम्राट अकबर-II के बारे में जो क्वेश्चन है, बहुत कम क्वेश्चन है, दो या तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, पर ये देखना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैंने इसे यहाँ पर मेंशन कर दिया है। चलिए देखते हैं, शाह आलम द्वितीय की मृत्यु के पश्चात पुत्र अकबर शाह द्वितीय अंग्रेजों के संरक्षण में बनने वाला डैश मुगल बादशाह था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, प्रथम मुगल बादशाह था। ठीक है, अंग्रेजों के संरक्षण में बनने वाला पहला मुगल बादशाह अगर आपसे पूछा जाए तो वो कौन, कौन था? अकबर-II। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने राजा राम मोहन राय को अपने दूत के रूप में लंदन भेजा था? Very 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 important question, क्योंकि बहुत सारी जगह इसे पूछा गया है, इसलिए आपको इसे बहुत अच्छे तरीके से याद रखना है। सही आंसर हो जाएगा सी, अकबर शाह द्वितीय, मतलब जो अकबर सेकंड था उसने ही मुगल जो राजा राम मोहन राय थे उन्हें दूत बनाकर लंदन भेजा था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी या किसने विभूषित किया था राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि से? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर है डी, मुगल सम्राट अकबर शाह द्वितीय के द्वारा ही राजा की उपाधि दी गई थी राम मोहन राय को। ठीक है, आपको ये याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार ये भी रिपीट हुआ है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर के बारे में। अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह द्वितीय था, उनके पिता का नाम था, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा बी, अकबर शाह द्वितीय। देखिए बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि जो अंतिम मुगल सम्राट कौन था, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? बहादुर शाह जफर। और अगर उनके पिता का नाम पूछ लिया जाए तो अकबर शाह द्वितीय। नेक्स्ट, बहादुर शाह जफर के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो उसका सही आंसर हो जाएगा डी, 1845 में उसे उत्तराधिकार प्राप्त हुआ, ये वाला कथन गलत है, बाकी सभी कथन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, बहादुर शाह जफर के दोनों बेटों का सिर कलम करके चांदी की तश्तरी में उपहार के रूप में उसके पास किस क्रूर ब्रिटिश अधिकारी ने भेजा था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, जनरल हडसन के द्वारा ये भेजा गया था। उसके बेटों का सिर कलम करके चांदी की तश्तरी में उपहार के रूप में बहादुर शाह जफर को भेजा गया था। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? General Hudson. नेक्स्ट, कौन मुगल बादशाह एक बड़ा शायर भी था जिसके द्वारा अपने आखिरी समय में कहा गया ये शेर विख्यात है, कितना है बदनसीब जफर के दफन के लिए दो गज ज़मीन भी ना मिली, ये किसने आ, कहा था? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? डी, बहादुर शाह द्वितीय या बहादुर शाह जफर ने ही ये बात कही थी। ये शेर उनका बहुत विख्यात है। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में विद्रोहियों का साथ देने के कारण अंग्रेज सरकार ने बहादुर शाह द्वितीय को निर्वासित कर कहाँ भेजा? तो सही आंसर हो जाएगा बी, रंगून। देखिए ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा पूछा गया है, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद विद्रोहियों का साथ देने के कारण अंग्रेज सरकार ने बहादुर शाह द्वितीय को रंगून भेज दिया था। ठीक है, निर्वासित करके कहाँ भेजा था? तो सही आंसर हो जाएगा रंगून। यहीं पे हमारे सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं दोस्तों। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। और दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए है तो वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को बहुत ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि आप जितना शेयर करेंगे उतना दूसरों को फ़ायदा होगा, इसलिए प्लीज़ वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए video के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।